दोस्तों ट्रू बैलेंस में कुछ नई अपडेट आ गई है, तो चलिए हम इसे अपडेट कर लेते हैं और अपडेट करने के बाद हम आपको बताते हैं कि इसमें क्या नया नया अपडेट आया है। उस अपडेट को हम कुछ जान ही लेते हैं, है ना। दोस्तों मेरा ये इंस्टॉल हो रहा है, थोड़ा सा हम वेट कर लेते हैं दो तीन मिनट। चलिए यहाँ पे इंस्टॉल हो चुका है। इंस्टॉल होने के बाद इसे डायरेक्ट हम ओपन कर लेते हैं और ओपन करने के बाद हम आपको बताते हैं कि इसमें क्या नई अपडेट आया है। चलिए हम इसे ओपन कर लिए। ओपन ओपन कर देने के बाद दोस्तों कुछ है ऐसा इंटरफेस शो होगा आप लोग के सामने, तो थोड़ा सा हम वेट कर लेते हैं। मेरा नेट थोड़ा स्लो है दोस्तों। तो यहाँ पे देखिए कुछ ऐसा इंटरफेस शो आ रहा है यहाँ पे इस ऐप्स में। और दोस्तों यहाँ पे आपका सबसे पहले नाम दिखेगा और यहाँ पे यहाँ पे दिखेगा सर दोस्तों आपको, सॉरी इसको थोड़ा सा हम यहाँ पे आते हैं और यहाँ पे आपको दिखेगा नीचे नीचे को बाद में जाएंगे, यहाँ पे आपको दिखेगा, यहाँ पे आपको यूपी पचास हज़ार रुपये तक आप इससे लोन ले सकते हैं। एम आई इनका रहेगा तीन मंथ से लेकर छः मंथ तक। और नीचे की ओर आते हैं, ये रहेगा एक हज़ार से पंद्रह हज़ार तक आपको मिलेगा। बासठ दिन में आपको ये लोन चुकाना है। इसको आप तीन महीने से छः महीने तक आपको पैसा चुकाना है। और यहाँ एक ऑप्शन और मिलता है दोस्तों, रेफर ए लोन, यानी कि दोस्तों आपको पाँच परसेंट का आपको रेफरल से अगर किसी दोस्त को आप लोन दिलाते हैं तो आपको पाँच परसेंट भी मिल जाएगा यहाँ पे। और यहाँ पे चलिए हम इसका देखते हैं लोन का प्रोसेस, ये इसमें लोन का प्रोसेस में क्या नई अपडेट आया है, है ना। तो यहाँ पे देखिए मैं लोन का यहाँ पे लिखा ओनली के वाई सी, यानी कि आपका के वाई सी यूजर होना बहुत ही ज़रूरी है इसमें। इसमें जब तक आप के वाई सी नहीं कीजिएगा तब तक आपको लोन नहीं मिलेगा। और यहाँ पे देखिए तो हम कौन सा लोन लेना चाहते हैं, या हम यहाँ पे ट्रू बैलेंस ऐप हमें दो प्रकार का लोन देना चाहता है। तो आपको जो भी प्रकार का लोन लेना है आप उस पर क्लिक करना होगा। जैसे कि मान के चलिए हमें अगर इस पर हम अगर क्लिक करते हैं तो यहाँ पे क्लिक करने के बाद हम देख लेते हैं आगे का प्रोसेस क्या आता है। यहाँ पे फिर मेरे मेरे पास ऐसा ही आ रहा है, this client ready to confirm you that True Balance credit. क्या पता मेरे मेरे से मेरे साथ ही ऐसा क्यों होता है। और ये नीचे की ओर पे मैं अगर क्लिक करता हूँ, नीचे की ओर पर अगर क्लिक करता हूँ तो नीचे की ओर में भी वैसी प्रकार लिख रहा है। मैंने मैंने इनका कस्टमर केयर से मैंने बात भी किया तो बोले एक दो महीना देख लीजिए, फिर भी मेरे पास ऐसा ही एरर आ रहा है। तो दोस्तों अगर आप लोगों।